नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Mahendra Dogney, motivational speaker और Life coach. देखिए, जीवन में हर एक व्यक्ति चाहता है कि वो आगे बढ़े, लेकिन जब तक आप इस दिमाग की बारीकियों को नहीं जानेंगे, वहां पर कौन-कौन सी चीजें आपने रख के रखी है, सही है गलत है, उसका पता आपको नहीं चलेगा, तब तक आप जीवन में वो ऊंचाइयां हासिल नहीं कर सकते हैं जो आप वाकई में पाना चाहते हैं। इसलिए आज की वीडियो में मैं आपको चार ऐसी जगहें बताऊंगा, चार ऐसी चीजें बताऊंगा जहां से आपको दिमाग में देखना है, झांक कर देखना है कि वहां पर वो तार, वो पॉइंट सही है या नहीं है। और यदि वो सही हुए तो बहुत अच्छी बात है, यदि नहीं हुए तो आपको उन चार जगहों को, उन चार चीजों को सही करना होगा और उसके बाद आप अपने जीवन में सफलता के इस रास्ते पर बहुत आगे बढ़ेंगे। तो सबसे पहले जानते हैं वो पहली चीज जो आपको अपने जीवन में, अपने दिमाग में ठीक करनी है। सबसे पहली बात अपने दिमाग में आज से ही डाल लीजिए कि जीवन में जो भी कुछ काम आप कर रहे हो, जितना भी सामने वाला आपको उसके लिए मूल्य चुका रहा है, उससे ज्यादा आपको सेवाएं देनी है। इस नियम को कहते हैं doing more than you paid for. और इसका मतलब होता है कि मान लीजिए आपको 100 रुपए कोई सामने वाला व्यक्ति दे रहा है, तो आपको सर्विस 110, 112, 120, 130, मतलब ज्यादा से ज्यादा सर्विस देनी है। अब आप सोचेंगे कि यदि कोई व्यक्ति आपके पास कोई सामान लेने के लिए आया तो उसे आप कैसे, मान लीजिए उसने आपको 100 रुपए दे दिए, तो क्या आप उसे 150 रुपए की चीज दे देंगे, 200 रुपए की चीज दे देंगे? बिल्कुल भी नहीं। आप चीज तो उसे उतने की ही देंगे, मतलब 100 रुपए की चीज है तो 100 रुपए ही लेंगे और 100 रुपए की चीज ही देंगे, लेकिन साथ में आप कॉम्प्लीमेंट्री अपनी स्माइल दे सकते हैं, अपनी बातें दे सकते हैं और जो कुछ अच्छा व्यवहार हो सकता है, मान लीजिए आपके पास समय है, उसे पानी पिला सकते हैं, आपके पास जो कुछ भी एक्स्ट्रा है वो उसे दे दीजिए, आप अपना प्रेम न्यौछावर कर दीजिए, आपके पास ज्यादा काम आएगा और आपके पैसे भी दुगने होंगे। अब देखिए, हर एक फील्ड में आप इस एग्जाम्पल को लगा सकते हैं, चाहे धंधा हो, चाहे घर के रिश्ते हो, चाहे परिवार के रिश्ते हो, चाहे दोस्त हो, हर जगह पर इस नियम को अपनाइए, doing more than you paid for, doing more than you paid for. और उसे होगा क्या, इसे इस कहानी के माध्यम से समझते हैं। एक बार एक बहुत ही रईस व्यक्ति था, उसके नौकर को वो रिटायरमेंट देने वाला था क्योंकि वो बूढ़ा हो गया था और कई सालों से वो नौकर उस व्यक्ति के घर पर काम कर रहा था। उस व्यक्ति ने कहा कि अब आपका रिटायरमेंट होने वाला है, उससे पहले मैं चाहता हूं कि आप मेरे लिए एक बहुत ही सुंदर सा घर बना दीजिए और उसके बाद आपका रिटायरमेंट हो जाएगा, आप सेवानिवृत्ति ले सकते हैं और घर पर आराम कर सकते हैं। उस व्यक्ति ने कहा कि ठीक है, इतना काम किया है मैंने सालों आपके लिए, तो एक घर और बना ही देता हूं। जब उस नौकर ने घर बनाना शुरू किया तो उसके दिमाग में एक ही बात चल रही थी कि यार अब तो मैं जाने वाला हूं, इतना सारा काम ऑलरेडी मैं इतने सालों से कर चुका हूं, तो जल्दी जल्दी जैसे तैसे इस घर को बनाता हूं और यहां से निकलता हूं, मेरी छुट्टी लेता हूं और मेरी छुट्टियों को, अपने जीवन को एंजॉय करता हूं। तो उसने घर तो बनाया, लेकिन उस भाव से नहीं बनाया जिस भाव से उसे बनाना था। उसने वो मटेरियल यूज नहीं किया जो एक्चुअल में उसे करने थे और जल्दी जल्दी में उसने बहुत ही कम समय में घर का निर्माण पूरा कर दिया और चाबी ले जाकर दे दी सेठ जी के हाथों में कि ये आपका घर कंप्लीट हो गया है, मेरा काम खत्म हो गया है, तो अब मुझे अलविदा दीजिए। सेठ जी ने वही चाबी ली और उस नौकर के हाथ में वापस कर दी कि आपने मेरे यहाँ इतने सालों काम किया है और इतना अच्छा काम किया है, मैं आपके काम से बहुत ही खुश था और ये गिफ्ट के रूप में अंतिम समय में मैं आपको देना चाहता हूं। और वो जो चाबी है उस सेठ जी ने उस नौकर के हाथों में रख दी। अब उस नौकर को बहुत बुरा लगा और उसके मन में जो विचार चल रहे हैं शायद आप उसे बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। क्या विचार चल रहे होंगे कि काश मैंने इस घर में अपनी पूरी जी जान लगा दी होती, पूरी ताकत लगा दी होती और ऐसा घर बनाता जो किसी ने देखा भी नहीं होता। और उससे क्या होता कि अंत में वो घर उसी के पास आना था। लेकिन कहते हैं ना कि doing more than you paid for का फॉर्मूला जो भी इंसान अपने जीवन में अपनाता है उसे फायदा होता ही है। अब चाहे आपको एक अमीर इंसान बनना हो, सफल इंसान बनना हो या फिर एक अच्छा इंसान बनना हो, आप हर जगह इस काम को, इस फॉर्मूले को अपना दीजिए, doing more than you paid for. यदि वो कारीगर, वो नौकर भी अच्छा काम करता, अच्छा घर बनाता, अपना पूरा दिल लगा देता उस काम को करने में, doing more than you paid for, कि अब तो मैं जाने वाला हूं, ऐसी चीज बनाता हूं कि सेठ जी ने अपने जीवन में कभी नहीं देखी होगी, सिर्फ इस भाव के साथ यदि वो काम करता तो उसे एक अच्छा घर उसके बुढ़ापे के लिए प्राप्त हो सकता था। लेकिन व्यक्ति ऐसा नहीं सोचता है और जो लोग ऐसा सोचते हैं उन्हें जीवन में बहुत तरक्की मिलती है, बहुत फायदा होता है। तो पहला जो फॉर्मूला आज से ही आपको अपने दिमाग में अपनाना है, यदि नहीं है तो अपने आप से पूछिए कि जब भी आप कोई काम को करते हैं तो पूरे दिल के साथ करते हैं, पूरी शिद्दत के साथ करते हैं या फिर काम चोरी करते हैं। आपका मन करता है कि जल्दी जल्दी इस काम को निपटा लेता हूं यार, उसके बाद कुछ और करूंगा, आराम करूंगा या फिर और कोई काम करूंगा। तो यदि आपके मन में भी ऐसा चलता है तो doing more than you paid for का जो फॉर्मूला है आप अपने जीवन में नहीं अपना रहे हैं। आज से ही इस फॉर्मूले को अपनाइए, अपने दिमाग में डाल लीजिए। दूसरी जो चीज है वो इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। दूसरी जो चीज आपको अपने दिमाग में डालना है, अपने स्क्रू को सही करना है, वो है चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो, आपको कभी भी किसी को भी धोखा नहीं देना है। हमेशा अपना सच सामने वाले व्यक्ति के सामने प्रस्तुत करना है। अब देखिए कई बार क्या होता है कि आप छोटे-छोटे से फायदे के लिए भी झूठ बोल देते हैं। अरे ठीक है, कोई बड़ा फायदा होने वाला है उस, उसके लिए तो देखा है कि बहुत सारे लोग झूठ बोलते ही हैं, लेकिन कई बार आप तुच्छ सी चीजों के लिए, छोटी सी चीजों के लिए भी झूठ बोल देते हैं और होता क्या है कि बाद में आपको इतने बड़े-बड़े नुकसान होते हैं, सामने वाले व्यक्ति के मन में क्या-क्या भाव आ जाते हैं आपके लिए आप सोच भी नहीं सकते। आप थोड़ा सा प्रॉफिट कमाना चाहते हैं, आप झूठ बोल देते हैं। आप झूठ कहां कहां बोलते हैं उसे देख लीजिए। सबसे पहले आप झूठ बोलते हैं सबसे पहले अपने रिश्तों में, पहली चीज, और दूसरी जो जगह है वो है पैसों में। अब देखिए इसके अलावा बहुत बड़ा कोई एरिया नहीं होता है झूठ बोलने के लिए या फिर किसी को धोखा देने के लिए। या तो आप कोई नया रिश्ता बनाना चाहते हैं उसके लिए झूठ बोलते हैं, नया रिश्ता बन चुका है, बहुत आगे चल चुका है, अब आपका मन नहीं लग रहा है उस रिश्ते में, उस रिश्ते को तोड़ना है, तब आप झूठ बोलेंगे, धोखा देंगे। तो पहली जगह हो गई कि आप रिश्तों में झूठ को बोलते हैं। दूसरी जो जगह है पैसा। देखिए पैसा कमाने के लिए कई लोग झूठ बोलते हैं और अपने पैसे को बचाने के लिए भी कई बार आपको झूठ बोलना पड़ता है। तो पैसे कमाने के लिए भी आप बहुत बार झूठ का इस्तेमाल करते हैं। तो ये दो ही जगह है मेनली जहां पर कोई भी व्यक्ति बहुत ज्यादा झूठ बोलता है, बहुत ज्यादा धोखा देता है। पहला है रिश्ते और दूसरा है पैसा। अब देखिए यहां पर यह कैसे आपको नुकसान पहुंचाता है, इसे भी हम एक छोटी सी कहानी के माध्यम से समझते हैं। एक बार की बात है, एक लड़के को गांव वालों ने मिलकर अपनी सारी बकरियां दे दी कि भैया तुम जाओ और जंगल में हमारी बकरियां चरा कर लाओ। अब वो दिन भर यही करता था, सुबह से बकरियां ले जाता था, दिन भर चराता था, शाम को लौट कर वापस आ जाता था। एक दिन पता नहीं उसके मन में क्या सूझा कि उसने जोर जोर से चिल्लाना शुरू कर दिया, अरे शेर आ गया, शेर आ गया, शेर आ गया, बकरियां खा रहा है। जब सारे गांव वाले अपने अपना डंडा लेकर उस जंगल की ओर भागे और वहां पर जाकर देखा तो कोई शेर नहीं था, वहां पर तो कोई था ही नहीं। तो उस लड़के ने कहा कि शेर अभी अभी यहां से भाग गया, अभी अभी मेरे सामने ही था। अब लड़के ने देख लिया था कि मैं शेर शेर चिल्लाता हूं तो लोग मेरी ओर दौड़कर वापस आते हैं। अटेंशन पाने के लिए उसने एक ट्रिक अपना ली, उसको एक मजा आने लगा कि भैया जब भी मैं चिल्लाऊंगा शेर शेर तो लोग मेरे पास दौड़कर वापस आएंगे। अब कुछ दिन हुए थे, उसके बाद उसने फिर से चिल्लाना शुरू कर दिया कि अरे शेर आ गया, शेर आ गया। सारे गांव वाले वहां पर फिर से उपस्थित हो गए, वहां पर फिर से देखा कि कहाँ है शेर, तो उसने कहा कि नहीं नहीं मैं तो मजाक कर रहा था, कोई शेर नहीं आया, आप लोग कितनी जल्दी दौड़कर वापस आ जाते हैं, तो वही मैं चेक कर रहा था, देख रहा था। अब ठीक है, ऐसा दो बार हो गया। अगली बार क्या हुआ, कुछ दिनों के बाद सच में वहां पर शेर आ गया और इस लड़के ने खूब चिल्लाया कि शेर आ गया, शेर आ गया, शेर आ गया। अब शेर ने बकरी को तो उठाकर नहीं ले गया, इस लड़के को ही उठाकर ले गया और ये खूब चिल्लाया। लेकिन उसके बाद गांव वालों ने सोचा कि अरे ये तो दो बार पिछली बार भी मजाक कर चुका है, शायद इस बार भी मजाक ही कर रहा है, इसलिए जाने की कोई जरूरत नहीं है। और कोई उसे बचाने नहीं गया, सारे के सारे लोग गाँव में ही रहे। तो इस प्रकार से होता है आपकी लाइफ में भी कि कई बार आप छोटी-छोटी सी चीजों के लिए भी, मजे लेने के लिए भी झूठ बोल देते हैं या फिर किसी को धोखा दे देते हैं। तो छोटे-छोटे से फायदों में, चाहे बड़े-बड़े फायदों में, आप झूठ मत बोलिए, धोखा मत दीजिए, क्योंकि यही धोखा, यही झूठ बाद में जाकर बड़ी तकलीफ का कारण बनता है और बड़ी तकलीफ तो बनेगी ही। देखिए, जीवन में सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है आपके रिश्ते। यदि आपके रिश्तों में आप झूठ बोलते हैं, एक बार किसी को धोखा देते हैं, तो वो जीवन भर उस बात को याद रखता है। शायद आपके साथ भी हुआ होगा या आपने भी किसी व्यक्ति को किसी छोटी सी चीज के लिए धोखा दिया होगा और बाद में उस व्यक्ति का व्यवहार आपके लिए वो कभी नहीं हुआ होगा जो शुरुआत में था, क्योंकि आपने उसे इतना धोखा दिया है। तो दूसरी बात जो आपको अपने दिमाग में ठीक करनी है वो ये है कि आप कभी भी छोटा हो, बड़ा हो, किसी भी प्रकार का हो, झूठ नहीं बोले और किसी व्यक्ति को धोखा नहीं दे। तो ये दो चीजें आप पहले तो याद रखें। तीसरा जो स्क्रू है वो तो आपको बहुत अच्छे से एडजस्ट करना है, क्योंकि ये लाइफ का सबसे इंपॉर्टेंट स्क्रू है और सबसे इंपॉर्टेंट चीज है दिमाग की ठीक करने के लिए, क्योंकि कई लोगों की ये ठीक नहीं होती है और बड़ी छोटी जितने भी प्रकार की समस्याएं होती है या फिर असफलता मिलती है वो इसी स्क्रू के कारण मिलती है। तो दिमाग का ये स्क्रू क्या कहलाता है कि अपनी भावनाओं को आपको समझना है और उन्हें ठीक तरीके से मैनेज करना है। अब देखिए, ऐसे तो बेसिक सात प्रकार के इमोशंस होते हैं, लेकिन चार मैं चीजें बता रहा हूं भावनाओं के अंदर, यदि आप उन्हें समझ गए, उन्हें आपने ठीक कर लिया तो आपके जीवन में एक बड़ा बदलाव आ सकता है। देखिए, सबसे पहली चीज क्या है उसे समझिए। देखिए, चार बेसिक इमोशंस में से सबसे पहला है आपका गुस्सा, मतलब आपका एंगर, जो कि आपको हर गलत चीज करने के लिए आपको मजबूर करता है। जब भी गुस्सा आता है तो आपका जितना भी नॉलेज है वो धरा का धरा रह जाता है और आप कभी भी उस नॉलेज को यूज नहीं कर पाते हैं और कोई ना कोई गलत कदम जरूर उठा लेते हैं। दूसरी चीज होती है प्रेम। जब आपको किसी से प्रेम होता है, बेइंतहा होता है, तो आप उसके लिए वो सारी चीजें भी कर देते हैं जो आप कभी किसी के लिए नहीं करते हैं। तीसरी चीज होती है डर। डर एक ऐसा इमोशन है जो हर व्यक्ति को खत्म कर देता है, चाहे वो फिर सफलता के लिए आगे बढ़ने के बारे में सोच रहा हो या जीवन में किसी भी चीज को पाने के लिए सोच रहा हो, जब भी डर सामने आता है वो खत्म हो जाता है। और चौथी और सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है लालच। लालच का मतलब होता है ग्रीड, और ग्रीड जब भी किसी के मन में आता है, जितना उसे दिख रहा होता है वो सामने वाला वो भी नहीं ले पाता है, और ज्यादा और ज्यादा और ज्यादा के चक्कर में वो सारी चीजें खो बैठता है। तो आपको हमेशा ही अपने इन चार बेसिक इमोशनों को, चाहे वो डर हो, चाहे वो लालच हो, चाहे वो गुस्सा हो, चाहे वो प्रेम हो, इन चार बेसिक इमोशन को यदि आप समझ गए, उनको बारीकी से जान लिया कि किस स्थिति में मुझे प्रेम आता है, किस स्थिति में मुझे गुस्सा आता है, लालच आता है या फिर डर लगता है, इन चार बेसिक इमोशन को यदि आप समझ गए तो आपके जीवन में आप बहुत ज्यादा सफल होंगे। देखिए, एक छोटी सी स्टोरी सुनाता हूं, उसके माध्यम से भावनाएं कैसे आपके साथ खेल खेलती है उसको समझते हैं। ये किस्सा है एक पिता का जिसने बहुत ही नई नई कार लेकर आया था, काले कलर की थी, बहुत ही चमक रही थी और वो बहुत खुश था क्योंकि कल ही लेकर आया था और बहुत महंगी भी थी। तो कार की पूजा पाठ हुई, सारे लोग अंदर गए और अपना अपना काम करने लगे। जैसे ही पिता ने देखने के लिए कि यार मेरी कार तो बड़ी अच्छी लग रही है, एक बार मैं जाकर देख लेता हूं, उसने देखा कि उसका बेटा एक कील लिए कुछ कर रहा है कार पर, और कार पर बहुत सारे स्क्रैचेस है, बहुत सारे स्क्रैचेस है। अब पिता ने बहुत सारा पैसा खर्च किया था, वो उसके सपनों की कार थी। पिता गए उस बच्चे के पास, जबकि बच्चा उसी का था, लेकिन क्योंकि बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा था, उसने बच्चे को उठाया और एक चांटा मारा, और जैसे ही चांटा मारा वो बच्चा एक पत्थर पर गिर पड़ा। जैसे ही बच्चा पत्थर पर गिरा उसके सर से खून की धार बहने लगी। वो जल्दी से उसे हॉस्पिटल लेकर गए, लेकिन उसके बाद वो उसे बचा नहीं पाए, उस बच्चे की मृत्यु हो गई। ये गुस्सा इतना ज्यादा था। अब कुछ दिन बीत गए, पिता बहुत ज्यादा दुखी था कि यार ये मैंने क्या कर दिया, ये मैंने मेरे हाथों से क्या हो गया कि मैंने अपने बच्चे को चाटा मार दिया, वो गिर गया, उसकी मृत्यु हो गई सिर्फ एक चीज के प्रति। और जब ऐसा सोच ही रहा था, वो कार के पास गया और कार की ओर देखने लगा। जब उस पिता ने उन कार के स्क्रैचेस को बड़े ध्यान से देखा तो उसने देखा उन स्क्रैचेस के बीच में लिखा हुआ था, पापा आई लव यू. अब पिता के अंदर जो भाव आ रहे हैं शायद आप उन्हें समझ ही सकते हैं, लेकिन शायद फील नहीं कर सकते हैं। इसीलिए कहते हैं कि बेटा उनसे बेइंतहा मोहब्बत करता था, इसीलिए शायद बचपना था, उसे पता नहीं था कि ये चीजें क्या होती है, लेकिन लिखा तो पापा आई लव यू ही था ना। लेकिन पिता को उस बात का आभास नहीं हुआ और उन्होंने उसे चांटा मार दिया, मतलब गुस्सा आ गया। तो ये चार बेसिक इमोशन है जो आपके सामने हैं। इन इमोशंस पर यदि आपने कंट्रोल कर लिया, काबू कर लिया, तो आपके जीवन को आप बहुत ज्यादा बेहतर बना सकते हैं। और ये तीसरा स्क्रू भी आपको बहुत अच्छे से संभालना है। और चौथा जो दिमाग का स्क्रू है वो और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि जीवन में कुछ भी हो जाए आपको अपने नियम बनाना है, उन्हें फॉलो करना है और उन पर जीना है। देखिए, सुबह से लेकर शाम तक आपके माताजी, पिताजी, भाई बहन, दोस्त, यार, कई लोग आपको जीवन में मिलते होंगे, या फिर आप कई बार हमारे वीडियो भी देखते होंगे और उनसे मोटिवेट होने की कोशिश करते होंगे। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ये सारी चीजें गलत है, लेकिन मैं आपको ना एक स्क्रू बता रहा हूं, एक दिमाग की एक चीज बता रहा हूं, एक लेवल बता रहा हूं जिसको आपको पार करना है, जिसको क्रॉस करना है। आप देखिए क्या होता है, पहले किसी का नियम मान लिया, दूसरे दिन किसी का नियम मान लिया, उसने कुछ बताया तो आपको वो भी सही लगने लगा, मैं ये कह रहा हूं कि आपको जीवन में अपने नियम बनाना है और उन्हें फॉलो करना है। और डिसिप्लिन जो होता है वो की होता है सक्सेस का, वो चाबी होती है सफलता की। आपको क्या करना है, अपने हिसाब से अपने जीवन के नियम देखो। मैं कुछ चीजें बता रहा हूं, पहले उनमें देखो कि आपके नियम कैसे चल रहे हैं, उन नियमों को आप बना पा रहे हैं या नहीं बना पा रहे हैं। उसके बाद हर एक चीज के लिए अपना नियम बनाओ कि यार मेरा तो ये नियम है, मैं इसे फॉलो करूंगा। आप अपने जीवन में चाहे कुछ भी करना चाहे आप वो करें। तो सबसे तीन इंपॉर्टेंट नियम जो कि आपको बनाना है वो है, पहला कि आपको सुबह कब उठना है और शाम को कब सोना है। देखिए बहुत ही सिंपल सी चीज से शुरुआत करते हैं। आप पहला नियम बनाइए ना कि सुबह आप कब उठना चाहते हैं और शाम को आप कब सोना चाहते हैं। यदि आप सुबह सात बजे उठना चाहते हैं, आपको लगता है कि आप कंफर्टेबल फील करते हैं और उसके बाद दिन बहुत अच्छा गुजरता है, बहुत प्रोडक्टिविटी आती है, तो आप वैसा कीजिए। रात को आपको लगता है कि यार मैं नौ से दस या ग्यारह बजे तक सो जाता हूं तो छह सात घंटे की नींद भी कंप्लीट हो जाती है और मुझे बहुत अच्छा लगता है, तो आप वैसे सोइए। किसी को लगता है कि यार मुझे पांच बजे उठना अच्छा लगता है लेकिन मैं नौ बजे सो जाता हूं, तो बहुत अच्छी बात है, उससे अच्छी कोई बात नहीं हो सकती है। लेकिन मैं आपको यह समझाना चाह रहा हूं कि यदि कोई व्यक्ति कहता है कि आपको पांच बजे उठना चाहिए, मैं भी तो पांच बजे उठता हूं, तो उस व्यक्ति की बात को आपको फॉलो नहीं करना है। आप अपना नियम बनाइए। सीधी सी बात मैं ये कहना चाहता हूं। आपको छह बजे कंफर्टेबल फील होता है, आपको लगता है कि छह सात घंटे की नींद कंप्लीट हो रही है, उसके बाद आपको लगता है कि आपका दिन बहुत अच्छा गुजर रहा है, तो आप वैसे जिए, आप अपनी लाइफ को वैसे एंजॉय कीजिए। देखिए क्योंकि नियम हर व्यक्ति के अपने अपने होते हैं, हर व्यक्ति का अपना अपना लाइफस्टाइल होता है। ज्ञान देने के लिए हर व्यक्ति ज्ञान दे देगा, लेकिन फॉलो जो है वो अपने अकॉर्डिंग ही करता है। तो आप सबके ज्ञान को ले जरूर, लेकिन अपने नियम बना ले। दूसरा जो बहुत इंपॉर्टेंट नियम है वो है खाने को लेकर। आप क्या खाना चाहते हैं, क्या नहीं खाना चाहते हैं, क्या पीना चाहते हैं, क्या नहीं पीना चाहते हैं, वो आपके ऊपर निर्भर करता है। कुछ लोग बोलते हैं कि भैया वेज ही खाना चाहिए, वो बहुत अच्छा होता है। कुछ लोग बोलते हैं अरे नॉन वेज क्यों नहीं खा सकते, वो भी खाइए। मैं कह रहा हूं वेज अच्छा है, नॉन वेज अच्छा है, इस चक्कर में बिल्कुल ना पड़े। शराब पीना चाहिए, नहीं पीना चाहिए, इस चक्कर में बिल्कुल ना पड़े। आप अपने जीवन की सहूलियत को देखें, आप अपने जीवन में अपनी हेल्दी बॉडी को देखिए कि फ्यूचर में आपको क्या लगता है, कौन सी चीज सही है, कौन सी चीज गलत है। क्या सिगरेट पीना आपके स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है या फिर फायदेमंद है, ये किसी को बताने की जरूरत नहीं है। आप अपने नियम बनाइए कि खाने को लेकर, पीने को लेकर मेरे क्या नियम रहेंगे, पानी पीने को लेकर मेरे क्या नियम रहेंगे, शराब को लेकर मेरे क्या नियम रहेंगे। कई दोस्तों को देखा होगा, कई लोग पीते रहते हैं लेकिन वो नहीं पीता है, वो बैठे रहता है क्योंकि उसका नियम है। आप पीजिए, मुझे कोई तकलीफ नहीं है, लेकिन मैं नहीं पीऊंगा। ऐसे ही नॉनवेज को लेकर मैंने कई लोगों को देखा है कि भैया आप खाइए, मैं देखूंगा, मुझे कोई तकलीफ नहीं है, मुझे कोई परहेज नहीं है, लेकिन मैं नहीं खाऊंगा। तो ऐसे आप भी अपने नियम बनाइए खाने पीने को लेकर, प्लस उठने और सोने को लेकर। और एक और छोटा सा तीसरा नियम बना लीजिए कि मैं किन लोगों के साथ या किस प्रकार के लोगों के साथ रहूंगा और किस प्रकार के लोगों के साथ बिल्कुल नहीं रहूंगा। अब देखिए होता क्या है कि आपके साथ जो पांच लोग रहे ना, पांच छह लोग रह रहे हैं, वैसा ही आपका लाइफस्टाइल हो जाता है, वैसे ही आपकी सोच हो जाती है। तो कहते हैं ना, आपका सराउंडिंग ही आपके जीवन को तय करता है कि आपका जीवन कैसे होगा। यदि आप उसे तय नहीं कर पाए तो आप अपने जीवन को भी तय नहीं कर पाएंगे।
तो इसलिए आप अपने व्यवहार, अपने रिश्तों को तय कीजिए। ये बेसिक से तीन नियमों से शुरू कीजिए और उसके बाद अपने अलग-अलग नियमों को बनाते जाइए हर चीज को लेकर, मैं ये करने वाला हूं, मैं ये नहीं करने वाला हूं, और उसे डिसिप्लिन के साथ फॉलो करें। तो दिमाग की इन चार चीजों को यदि आपने ठीक कर लिया तो मैं गारंटी देता हूं आपकी लाइफ में बहुत कुछ ठीक होना शुरू हो जाएगा और बहुत ही जल्दी शुरू हो जाएगा। कैसा लगा ये वीडियो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। कौन सी चीज पहले से फॉलो कर रहे थे, कौन सी नहीं कर रहे थे, ये भी बताइएगा। और चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है, मस्ट है कर लीजिए, ताकि ऐसे ही पावरफुल और मोटिवेशनल वीडियोस आपको हमेशा के लिए प्राप्त होते रहे। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।